दोस्तों, हम सब जानते हैं इस समय देश में विशेषकर दिल्ली के आसपास kisan andolan अपने पूरे जोर पर है। kisan andolan किसानों की मांग को लेकर, यानी कृषि कानूनों को ख़त्म करने और MSP को कानूनी दर्जा देने की मांग को लेकर शुरू हुआ था। लेकिन जैसे जैसे kisan andolan आगे बढ़ रहा है, उनहत्तरवां दिन आज है और हम देख रहे हैं कि किस तरह से जो किसानों की डिमांड है वो धीरे धीरे शिफ्ट होती जा रही है। जो किसान हित के लिए जो आंदोलन था, किसानों के ए, मांगों को लेकर जो आंदोलन था, किसानों के ए, उचित लाभ को लेकर जो आंदोलन था, किसानों की समस्याओं को दूर करने को लेकर जो आंदोलन शुरू किया गया था, आज वो पूरी तरह से राजनीतिक दलों के हित साधने का एक आंदोलन बन गया है। MSP की जिसकी बात की जाती है, मिनिमम सपोर्ट प्राइस किसानों के लिए, वो आज मिनिमम सपोर्ट राजनीतिक दलों के लिए बन गया है। वो राजनीतिक दल जो पूरी तरह से इन्हीं किसानों द्वारा, इसी जनता द्वारा नकार दिए गए, बार बार नकारे जाते रहे हैं, अपने अपने राज्यों में जिन्होंने अपनी ज़मीन खो दी है, जिनकी ए, कई दलों की जिनमें से औकात इतनी सी भी नहीं रह गई है कि वो अपने यहाँ नगर पालिका और पंचायतों के चुनाव जीत सकें, ऐसे राजनीतिक दल भी अब अपने मिनिमम सपोर्ट को गेन करने के लिए एक मिनिमम सपोर्ट प्राइस के नाम पर kisan andolan को गलत दिशा देने में जुटे हैं। देखिए, बात यह है कि राजनीतिक दलों को इस तरह की मांग उठाने का पूरा अधिकार है और राजनीतिक दलों को ये भी अधिकार है कि वो इस तरह के मुद्दे उठाकर अपने जो समर्थन के आधार को है वो मजबूत करें या आगे बढ़ाएं। ये भी उन्हें अधिकार है कि इन मुद्दों को लेकर जो सत्ता में स्थापित जो दल है उसको उखाड़ फेंका जाए। ये सारी बातें सत्य हैं, क्योंकि राजनीति में ये है और लोकतंत्र में ये है कि मुद्दों को लेकर जन जागरण होता है और जन जागरण के माध्यम से सपोर्ट गेन होता है और आने वाले चुनावों में जो सत्ताधारी दल है उसको हटाने की कोशिश होती है। देखिए, जहाँ तक लोकतांत्रिक अधिकारों का मामला है, इसमें कोई गलत नहीं है, लेकिन इन लोकतांत्रिक अधिकारों में हिंसा को कोई स्थान नहीं है। इन लोकतांत्रिक अधिकार में अलोकतांत्रिक तरीकों को कोई स्थान नहीं है। जिस तरह से पिछले उनहत्तर दिनों से दिल्ली को चारों ओर से घेर लिया गया है, तो लगभग ये याद दिलाता है तुर्कों और मुगलों के टाइम पे तैमूर लंग के आक्रमण की। ये बार बार याद दिलाता है कि उन आतताई और आक्रमणकारी विदेशी जो लोग आए, उन्होंने जिस तरह से दिल्ली को लूटा, दिल्ली को घेरा और दिल्ली के लोगों को परेशान किया, वो बातें बार बार याद आती हैं। आज kisan andolan के नाम पर जिस तरह से दिल्ली की घेराबंदी कर ली गई है, दिल्ली में आने जाने नहीं दिया जा रहा है, आसपास के लोगों की रोजी रोटी छिन गई है, गरीब मजदूर मजदूरी करने नहीं जा पा रहे हैं, व्यापारी और किसान अपना व्यापार नहीं कर पा रहे हैं, किसान अपनी ज़रूरतों के लिए शहर नहीं आ पा रहे हैं, किसान अपने उपज को शहर नहीं ला पा रहे हैं और जिन लोगों को ज़रूरी कामकाज है वो अपने शहरों में या कस्बों में, गाँवों में नहीं जा पा रहे हैं। ये सारी परिस्थितियाँ बनी हैं दिल्ली की। देखिए, दिल्ली एक बड़ी राजधानी है और हम सोच सकते हैं कि दिल्ली से निकलने के कई रास्ते हो सकते हैं, लेकिन जो प्रमुख रास्तों पर जिस तरह से रोक दिया गया है तो उसका सबसे ज़्यादा जो चोट है आम आदमी, गरीब आदमी पे पड़ी है। जो गरीब आदमी दूसरे रास्तों का प्रयोग नहीं कर सकता, जिसके पास जो आर्थिक साधन है वो एक सीमित है, उसके लिए बहुत तकलीफ़ होती जा रही है। निश्चित तौर पे जो रोज़मर्रा के कामकाज से मजदूरी के लिए दिल्ली आ, आते थे, आसपास के ग्रामीण, आसपास के गांव के लोग, उनकी रोजी रोटी पूरी तरह से छिन गई है। पहले कोविड ने उनसे अपने रोज़गार को छीना, अब ये kisan andolan पूरी तरह से उन्हें बर्बाद कर रहा है। राजनीतिक दल kisan andolan के नाम पर अपनी ज़मीन तलाशने में जुटे हैं, लेकिन वो ये नहीं समझ पा रहे कि आसपास जो और लोग हैं उनकी भी रोजी रोटी का उनको भी इतना ही हक है। आखिर में उनके हक के लिए क्या किया जाए? आंदोलन अपनी जगह है, आंदोलन कीजिए, लेकिन आंदोलन से आम आदमी परेशान हो, आम आदमी भूखमरी का शिकार हो जाए, आम आदमी का रोजगार छिन जाए, आम आदमी आवाजाही बंद हो जाए, आम आदमी परेशान हो, तो ये कैसा आंदोलन? ये क्या ऐसा नहीं लगता कि जिस तरह से आक्रमणकारी आम जनता को परेशान करके और आ, उन्हें तंग करके, अत्याचार करके वापस चले जाते थे, कहीं ऐसी के ऐसी मानसिकता के साथ जो kisan andolan को चलाया जा रहा है? क्या जनता को परेशान करके जो राजनीतिक दल हैं जो इन्हें सपोर्ट कर रहे हैं, या ये जो किसान नेता हैं ये समझते हैं कि जनता को परेशान करके हम अपनी मांगों को मनवा लेंगे? शायद मुझे नहीं लगता कि देखिए, किसी भी आंदोलन, वो छात्रों का आंदोलन हो या कर्मचारियों का आंदोलन हो, किसानों का आंदोलन हो, मजदूरों का आंदोलन हो या कोई राजनीतिक दल का आंदोलन हो, सबके साथ एक शर्त है, वो ये है कि किसी भी आंदोलन में जन समर्थन लगातार आगे बढ़ना चाहिए, जन समर्थन मिलना चाहिए। और यहाँ ये देखने में आ रहा है कि उनहत्तर दिन हो गए हैं, जो शुरुआत में जो एक सहानुभूति थी किसानों के साथ, जो एक सहानुभूति थी इन आंदोलनकारियों के साथ, जो एक सहानुभूति थी प्रदर्शनकारियों के साथ, और वो धीरे धीरे घटती जा रही है। देश भर के आम आदमी और किसान भी इस आंदोलन के खिलाफ खड़े होने लगे हैं। हमने देखा कि किस तरह से singhu border में जो वहाँ प्रदर्शनकारी हैं उनके और लोकल लोगों के बीच में झगड़ा हुआ। हमने देखा किस तरह से गाजीपुर में भी लोग अपने घरों की ओर लौट गए। हमने देखा कि बाकी दूसरे शाहजहाँपुर में जो कि दिल्ली जयपुर रोड है, वहाँ भी ग्रामीणों ने आके किसानों को, आंदोलनकारियों को, प्रदर्शनकारियों को वो जगह खाली करने खाली करने को कहा। साफ तौर पे जाहिर है कि जन समर्थन खत्म होता जा रहा है। उसका बहुत बड़ा कारण है कि आंदोलन सरकार पे दबाव नहीं बना पा रहा, लेकिन लोगों की मुश्किलों को बढ़ाता जा रहा है, लोगों के सामने परेशानियां खड़ी करता जाता है जा रहा है, लोगों के रोजगार छीनते जा रहे हैं, लोगों की रोजी रोटी के सामने संकट खड़ा हो गया है। ये समझने की ज़रूरत है। देखिए, ये आंदोलन केवल तीन कृषि कानूनों को वापस लेने तक चलेगा ऐसे कह के काम नहीं चलेगा। उन लोगों के बारे में भी सोचिए जिन्होंने इस आंदोलन को लंबे समय तक साथ दिया। जब जो ज़रूरत पड़ी तो ग्रामीणों ने, वहाँ के स्थानीय लोगों ने अपनी ज़मीन दी, वहाँ उनके लिए पानी और बिजली की व्यवस्था की, उन लोगों ने उनकी ज़रूरत की जो आम रो, रोजीना की जो ज़रूरत है उसकी पूर्ति की, उन्होंने अपने मानसिक तौर पे सपोर्ट भी किया। ऐसे लोगों के खिलाफ ही आज जब ये आंदोलन खड़ा है, प्रदर्शनकारी कारी खड़े हैं, उनके ऊपर तलवारों से लेकर हमले कर रहे हैं, उनको अपना विरोधी समझ रहे हैं और उनके साथ संघर्ष को तैयार हैं, उन पर हमले को तैयार हैं, तो ये समझ जाना चाहिए कि ये आंदोलन अब kisan andolan नहीं रहकर एक मुट्ठी भर प्रदर्शनकारी हमलावरों का एक आंदोलन बनता जा रहा है, और जिसे राजनीतिक दल केवल इस कारण से सपोर्ट कर रहे हैं कि उन्हें ज़मीन की तलाश है, उन्हें मिनिमम सपोर्ट की तलाश है, और इस मिनिमम सपोर्ट के चल की तलाश में वो किसी भी सीमा तक जाने को तैयार है। लेकिन देश की जनता देख रही है, देखिए देश की जनता बहुत समझदार है, वो इस तरह की बातों को बर्दाश्त नहीं करेगी। जहाँ तक किसानों की मांग है उसको लेकर सरकार और किसानों के बीच में तय होना चाहिए कि क्या होना है आखिर में। उसको लेकर जनता की अपनी कोई राय नहीं है, पर उसकी अपनी जो परेशानियां हैं, उसके ऊपर जो अत्याचार हो रहे हैं, उसकी जो समस्याएं खड़ी हुई हैं, उसके रो, जो रोजगार छिन रहे हैं, उसको लेकर वो ज़रूर परेशान है। इसलिए चाहिए इन प्रदर्शनकारियों को कि जनता को देखते हुए, जनता की परेशानियों को देखते हुए अपने आंदोलन को व्यवस्थित और सीमित करें। कम से कम इतना तो सोचें आंदोलन चलता रहे लेकिन जनता परेशान नहीं हो। इतना तो सोचें कि आंदोलन चलता रहे लेकिन रोजगार नहीं छिने। इतना तो सोचें कि गरीब मजदूर और एक आम आदमी की रोजी रोटी नहीं छिने। ये मेरी अपील भी है किसान नेताओं से, और साथ में उन्हें चेतावनी भी है कि अगर उनका आंदोलन इसी ढर्रे पे चलता रहा तो वो दिन दूर नहीं कि जब इस आंदोलन को लोग पूरी तरह से नकार देंगे और उन्हें मजबूरन अपने कदम पीछे हटाने पड़ेंगे। इससे अच्छा ये है कि अगर वो आंदोलन को सफल बनाना चाहते हैं तो जनता के साथ तालमेल बैठाएं, जनता के सहयोग में खड़े हों, जनता के समस्याओं को समझें और उस समस्या को समझते हुए अपने आंदोलन को व्यवस्थित करें।